दोस्तों, अपने देश में एक आम चलन सा ये बनता जा रहा है कि किसी भी पत्रकार को धमकी दे दिया जाता है, कई पत्रकारों को मार दिया जाता है। हाल के दिनों में ये ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अभी जम्मू कश्मीर से खबर आई है कि पत्रकारों को चरमपंथियों ने ऑनलाइन धमकी दी है। ये धमकी लिखित रूप से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर अपलोड की गई है। अपलोड किए गए पोस्टर में कई पत्रकारों के नाम लिखे गए हैं। यहाँ मैं किसी का नाम उजागर नहीं करूँगा, लेकिन आपको बता दें कि ये धमकी पत्रकारों को कश्मीर फाइट डॉट कॉम नाम के प्लेटफॉर्म से दी गई है। कश्मीर फाइट डॉट कॉम। इसमें दो चिट्ठी है। एक चिट्ठी में 12 पत्रकारों के नाम शामिल है, जबकि दूसरी चिट्ठी में 11 पत्रकारों के नाम शामिल है। कुल मिलाकर 23 पत्रकारों को हिट लिस्ट में शामिल किया गया है और सभी को धमकी के लहजे में ये कहा गया है, बल्कि चिट्ठी में पत्रकारों पर आरोप लगाया गया है। जी, आरोप लगाया गया है। इतना ही नहीं, एक दूसरा भी इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि बीजेपी जो कुछ कहती है उसे पत्रकार आगे बढ़ा रहे हैं, सेना और पुलिस के लिए काम करती है, इस तरीके से आरोप लगाया गया है। इसके बाद क्या हुआ, पत्रकारों में हड़कंप मच गया। चूँकि धमकी राष्ट्रीय पत्रकारिता दिवस की पूर्व संध्या को भेजी गई थी, इसलिए इस चेतावनी को मीडिया संगठनों ने प्रेस पर हमला और इसे काला दिवस बताया। सोशल मीडिया पर कुछ पत्रकारों के नाम के आगे यह बताया गया कि उन्हें धमकी क्यों दी गई, पूछी गई सवाल। बताया जाता है कि इसके बारे में कि आतंकियों की धमकी से डरे सहमे पत्रकारों में कुछ ने तो फेसबुक पर अपना इस्तीफा भी जारी कर दिया, तो कुछ श्रीनगर से जम्मू चले गए, तो कुछ ने पत्रकारिता छोड़ने का फैसला भी कर लिया। वहीं कुछ लोग पत्रकारों के समर्थन में भी आए और धमकी देने वाले की निंदा की। वही बाद में पता चला कि ये धमकी आतंकवादी संगठन द रेजिस्टेंस फ्रंट यानी कि टीआरएफ की ओर से दी गई थी, जिसके बाद जम्मू और कश्मीर में पुलिस ने धमकी से संबंधित मामले की जांच कर रही है। श्रीनगर, अनंतनाग, कुलगाम जैसे 10 जगहों पर पुलिस छापेमारी कर रही है। टीआरएफ से जुड़े 12 लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया। पुलिस का कहना है कि इस सब के पीछे पाकिस्तान में बैठे टीआरएफ कमांडर सज्जाद गुल मास्टरमाइंड है। दूसरी ओर पुलिस ने पत्रकारों को सचेत रहने की बात कही। दोस्तों, कश्मीर में ऐसे हालात हमेशा उत्पन्न किए जाते हैं। मैं खुद एक महीने पहले जम्मू कश्मीर गया था रिपोर्टिंग के लिए। आपने कई वीडियोज़ मेरे देखे भी होंगे। श्रीनगर, बारामूला, अनंतनाग कई जगह गया था।
गांव में, इंटीरियर इलाके में गया था। धारा 370 हटने के बाद वहाँ के लोगों से बात किया, परेशानियाँ जानी। कुछ लोग बहुत अच्छे तरीके से पेश आए, लेकिन वही कुछ अच्छे लोगों में मुझे सलाह भी दिए कि आप मीडिया कर्मी हैं, बिना माइक के रिपोर्टिंग कीजिए, क्योंकि असामाजिक तत्व जो मीडिया को परेशान करते हैं, उन्हें धमकी देते हैं, मार भी सकते हैं माइक देख करके। यही वजह है कि सारे वीडियोज़ में मैं बिना माइक का मैं रिकॉर्ड किया। मैंने कश्मीर में अनुभव किया कि लोग मीडिया देख करके ऐसे रिएक्ट करते हैं जैसे मीडिया किसी का एजेंट है। ऐसे में जम्मू कश्मीर के अंदर रिपोर्टिंग करना बड़ा मुश्किल और जोखिम भरा रहा। ऐसे मैंने अनुभव किया है ऐसा, खासकर इंटीरियर इलाके में, गांव के इलाके में। हालांकि जम्मू कश्मीर पुलिस और आर्मी वहाँ हमेशा सपोर्ट करती है, खासकर इंडियन आर्मी सब जगह मुस्तैद है। बाहर से जो लोग वहाँ जाते हैं उन्हें प्रोटेक्शन देती है। बिहार, यूपी और वेस्ट बंगाल से तो कश्मीर के अंदर बहुत सारे लोग काम करते हैं, बीसों पच्चीसों सालों से वहाँ लोग रहते हैं, काम करते हैं। उन्होंने कश्मीर के हालात के बारे में मुझे बताया। खट्टा मीठा एक्सपीरियंस रहा। कई ऐसी बातें हैं जो बताना यहाँ मुश्किल है। कुछ बातें ऐसी है जो यहाँ के लोग वहाँ जाकर काम करते हैं वो मुसीबत में पड़ सकते हैं। ऐसे में मीडिया के लिए कश्मीर से खबर लेना, निकालना बहुत ही मुश्किल भरा काम है। और ऐसे में क्योंकि वहाँ के हालात जो है वह ऐसे तो नॉर्मल है, लेकिन मीडिया कर्मी के लिए नॉर्मल नहीं है। आए दिन वहाँ हमला होता है। और ऐसे में केवल कश्मीर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मीडिया पर हमला सब जगह होता है। बिहार में भी कई पत्रकारों को मारा गया, तब पत्रकारों के लिए कोई खड़ा नहीं हुआ। सोचिए, पत्रकार आपके लिए, आपके हक के लिए लड़ता है, और जब एक पत्रकार की हत्या कर दी जाती है तो कोई आवाज़ नहीं उठाता। ऐसा नहीं कीजिए, आवाज़ उठाइए और अपने देश में जो भी कमियां हैं उसे दूर करने का प्रयास हम सब मिलकर कीजिए। जय हिंद।